जीवन में बोलने वाले बहुत मिल जाएंगे लेकिन कितने जन है जो बोलते हैं वही करते हैं। नहीं करेंगे गलती उनकी नहीं है जो आपकी बाते नहीं सुनते हैं गलती आपकी है क्योंकि ये दुनिया कहने वालों की नहीं बलकि करने वालों के पीछे चलती है और ये भी सत्ते है कि कुछ इंसान है इस दुनिया में जो बोलते हैं वही करते हैं इस तरह के लोग बहुत बातचित करोगे तो आप अपना समय गवाओगे साथी साथ अपनी दिमाग को भी असांत कर दोगे जिससे आप अपने काम पर फोकस नहीं कर पाओगे यदि आप चाहते हैं कि आपका सम्मान बड़े लोगों की बीच हो तो आपको सबसे पहले कम बोलने का आदर डाल लीजिए और आप अपने काम पर पूरा ध्यान दीजिए इस दुनिया में कुछ चीज है जो आप बोल कर बयान नहीं कर सकते हैं अब आप पूछोगे क्यों वो इसलिए क्योंकि आप अपने काम के इसलिए लोगों को बता सकते हैं जब आपका काम आपके बातों से ज़्यादा बढ़ा होंगे तब आप जितना कम बोलेंगे लोग आपको सुनने के लिए उतना तरसेंगे आप हमेशा याद रखना कि आपकी दैनिक जीवन में भी आपका मौन का महत्तव बहुत अधिक होती है देखा गया है कि सांत रहकर एकांत में किया गया काम सही से और सफलता से होती है अगर आप एक स्टूडेन है तो ध्यान लगा कर पढ़ाई करने के लिए आपको एक सांत और एकांत बातवर्ण की जुरत होती है और वही काम यदि हम असांत मन से करें तो वही काम कभी भी सक्सेस प्राप ने कर पाती है इसी तरह से सबसे ज़्यादा सोर हम अपने आसपास अपने बोलचाल से उत्पन करते हैं अगर हमें वाके ही सांती चाहिए तो हमें चाहिए कि हम अपने अंदर की कला को, अपने पैशन को समझे, अपने आपको समझे कि हमें जीवन में क्या चाते हैं, क्या करना चाते हैं, तो अविश्य ही हम अपने सफलता के उचायों को छू सकते हैं, क्योंकि हम अपने आपको जान चुके हैं, और उसके लिए जर बरस्ता है वो बरस्ता नहीं, सिर्फ आप इस बात को याद रखिए, आपको सिर्फ और सिर्फ काम करने पर ही अधिकार है, बाते तो बाद में भी होते रहेंगे, आपका काम आपका पैचान मनेगा, सो दोस्तों आप बाते कम और काम जादा करने लगें, धन्यवाद. साथ जुरे रहने के लिए बेल आइकोन को दबाए, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, थाइंक्यू, जैहींद.